Guys, welcome to my channel Somya tarot card reading. और इस वक्त आपके पर्सन की फीलिंग्स, आपके पर्सन की भावनाएं आपको लेकर क्या कुछ है, टैरो कार्ड में चेक करने वाली हूँ मैं। सो डियर गाइस, ये जो रीडिंग मैं कर रही हूँ ये एक जनरल कलेक्टिव टाइमलेस रीडिंग है जिसको सभी लोग देख सकते हैं। तो आपके जो पर्सन है उनकी भावनाएं आपको लेकर क्या कुछ है और आपके जो पर्सन है वो आपको लेकर क्या कुछ ऐसा है जो सोचते रहते हैं, उनके दिल में दिमाग में आपको लेकर क्या चल रहा है। और अगर आपके बीच में कोई भी Thirdparty situation है तो क्या आपका पर्सन आपकी लाइफ में दोबारा से लौटेंगे, क्या आपका पार्टनर आपको कांटेक्ट करेंगे, इस चीज़ को चेक करने वाली हूँ मैं। तो इस चीज़ को चेक करने वाली हूँ मैं। तो यहाँ पर मैं पहले कार्ड में एनर्जीज को देख लेती हूँ और एनर्जीज को चेक करके मैं देखती हूँ कि आपके पर्सन का मैसेजेस आपके लिए क्या है और आपके पर्सन जो है वो आपको क्या संदेश देना चाहते हैं या फिर एंजल जो है वो हमें क्या गाइड करना चाहती हैं। ठीक है, तो एक चीज़ और भी बोलना चाहूँगी कि अगर आपको एंजल मैसेज मिल रहे हैं, रिसीव हो रहे हैं, तो उनको थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, उनकी तरफ ध्यान दीजिएगा, क्योंकि कभी भी ऐसा हो ही नहीं सकता है कि कुछ हो, कुछ होने वाला हो और एंजल हमें साइन ना दे। जैसा भी हो एंजल हमें साइन देती ज़रूर है, बट हमारी नज़रें कितनी पारखी हैं कि हम उन चीज़ों को समझ पाएँ। तो कभी भी एंजल साइन हो उनको इग्नोर नहीं करना चाहिए। ठीक है, तो चलिए देखेंगे यहाँ पर कार्ड में एनर्जीज को लेंगे और एनर्जीज को लेने से पहले स्टार्टिंग में मैं आपको बोलूँगी कि मेरा कोई भी इंस्टाग्राम पेज नहीं है, फेसबुक पर मैं नहीं हूँ, मेरा सिर्फ एक नंबर है, ओनली वन नंबर 9540119650। इस नंबर पर मैसेज करके आप अपॉइंटमेंट ले सकते हैं, बात कर सकते हैं। जो 9540119650 वाला नंबर केवल यही मेरा है, नो इंस्टाग्राम नो फेसबुक। तो चलिए स्टार्ट करेंगे आप। तो भाई सबसे पहले तो मुझे यहाँ पर ऐसा दिख रहा है कार्ड को देखकर, है ना, कि आपके पर्सन जो है ना वो Thirdparty situation, जो भी थर्ड पार्टी अगर आपके बीच में है तो आपके पर्सन और थर्ड पार्टी के बीच में आर्ग्यूमेंट्स बहुत ज़्यादा दिखाई दे रही है मुझे। ठीक है, अगर आपके बीच में कोई भी थर्ड पार्टी है, चाहे वो फैमिली से हो चाहे फ्रेंड से हो, लेकिन मुझे देखकर, कार्ड को देखकर मुझे ऐसा लग रहा है कि जैसे आपके जो पर्सन है ना, उन्होंने साफ तौर पर कार्ड को देखकर एनर्जीज बहुत तेज़ी से आ रही है, साफ तौर पर बोल दिया है कि वो आपका साथ कैसे भी नहीं छोड़ेंगे। ठीक है, ये चीज़ मुझे यहाँ पर बहुत ही अच्छी दिख रही है। मुझे ऐसा लग रहा है कि इनके और थर्ड पार्टी के बीच में कोई झगड़ा वगैरह हो गया है, कुछ आर्ग्यूमेंट्स वगैरह हो गई हैं आपके पर्सन और थर्ड पार्टी के बीच में। ठीक है, क्योंकि ये जो जो हुआ है ना, ये सडन हुआ है, ठीक है। अपनी गलतियों से पछतावा हो रहा है उनको, तो भाई ये एंजल हमें कह रही हैं। अब अंजल जो अगर कह रही हैं कि आपके पर्सन को पछतावा हो रहा है, जो गलतियां उन्होंने की हैं आपके साथ, है ना, जो मिस्टेक्स उनसे हुई हैं उसके लिए वो पछता रहे हैं, स्ट्रेस में हो रहे हैं, वो परेशान हो रहे हैं मेंटली तौर पर, ठीक है। तो ये चीज़ यहाँ पर मुझे दिखाई दे रही है आपके पर्सन के बीच की और आपके बीच में, क्योंकि उनको बहुत अफसोस हो रहा है आपके पर्सन को जब से वो आपसे दूर गए हैं, क्योंकि जो थर्ड पार्टी है इसने कहीं ना कहीं आपके पर्सन की भावनाओं से भी बहुत ज़्यादा, भावनाओं से भी कहते हैं ना कि भावनाओं का बहुत ज़्यादा मतलब एक तरीके से फीलिंग्स के साथ वो करना, ठीक है। एंड दूसरा अपना मतलब कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा क्लेवर भी है ये थर्ड पर्सन, ठीक है। अच्छा, आपके पर्सन का मुझे क्या दिखाई दे रहा है कि आपके पर्सन इस थर्ड पार्टी सिचुएशन से बाहर आना चाहते हैं, तो बाहर आना चाहते हैं, लेकिन उनकी जो फैमिली है, फैमिली की तरफ से भी हो सकता है कि ये थर्ड पार्टी आई हो और फैमिली ही इनको थर्ड पर्सन की तरफ लेके जा रही हो, है ना। हो सकता है कोई इंगेजमेंट सेरेमनी वगैरह आपके पर्सन की करवाना चाहती हो या कर कर ली हो आपके पर्सन ने, है ना, आपसे दूर चले गए हो, तो ये पर्सन ने थर्ड पार्टी से साफ बोल दिया है कि वो आपका साथ नहीं छोड़ सकते, कुछ भी हो जाए वो आपका अपनी लाइफ में लेकर आएंगे और आपके साथ वो अपने रिलेशनशिप को दोबारा से रिस्टार्ट करेंगे, क्योंकि आपके पर्सन ना बहुत ज़्यादा परेशान है आपके बिना। देखो, एक तो चीज़ क्या हो रहा है ना कि आप ज़रूर कहीं ना कहीं मिस कर रहे हो अपने पर्सन को, दिन में और रात में तो बहुत ज़्यादा। तो ये मैसेज सेंड हो गया है आपके पर्सन को, है ना, दिल से जो सोल टू सोल कनेक्शन होता है ना, उसमें मैसेज सेंड हो जाता है। तो यहाँ पर मैसेज सेंड हो चुका है आपके पार्टनर को, और जो मैसेज सेंड हुआ है ना, उससे उनके दिल में आपके लिए दोबारा से प्यार भी जागा है और जो क्लेवरनेस एनर्जीज आ रही है ना, क्योंकि अगर कोई थर्ड पार्टी इनसे नहीं जुड़ी है, है ना, ठीक है, तो ये काफ़ी ज़्यादा कंट्रोल करने की कोशिश कर रहा है अपने पर्सन को, आपके पर्सन को, है ना। मतलब इसका कहना है कि ये एक तरीके से आपके पार्टनर पर आ, को कंट्रोल करने के लिए हर तरीके से जैसे कर सकता है वैसे उस तरीके से, तो ये चीज़ें आपके पर्सन को इरिटेट कर रही हैं, ठीक है। और आपके पर्सन को आपकी याद आ रही है कि आपने उनको कभी भी किसी चीज़ के लिए रोका नहीं, टोका नहीं, है ना, और आपने उनको इतना सपोर्ट भी किया। आप एक अगर वर्किंग प्लेस पर थे तो भी आपने हमेशा उनको सपोर्ट ही किया, है ना। तो ये चीज़ उन, उनको दिख रही है, फील हो रही है, ठीक है। फाइनेंशियल हेल्प भी आपने की, वो कोई नहीं कर रहा उनको, है ना। फाइनेंशियल प्रॉब्लम उनको दिख रही है आपके पर्सन की, तो ये भी चीज़ उनको दिख रही है। तो काफ़ी ज़्यादा आपके पर्सन ना, मतलब एक तरीके से आपके पर्सन मनी मन ये बोल रहे हैं कि उन्होंने जो गलती की उसकी माफ़ी मांग रहे हैं आपसे, कह रहे हैं मुझे माफ़ कर दो, है ना। आ, तो ये गलती की है तो गलतियां तो की हैं, अचानक से ब्लॉक कर देना और इस तरीके से बिहेवियर करना, तो अफसोस तो होगा ही आपके पर्सन को। अभी अभी आपके पर्सन को अफसोस भी हो रहा है और वो आपसे ये भी बोल रहे हैं कि मुझे माफ़ कर दो और मैं दोबारा से तुम्हारी ज़िंदगी में वापस आना चाहती हूँ या चाहता हूँ। तो कहीं ना कहीं वेट कर लेना चाहिए आपको, क्योंकि ये पर्सन दोबारा से आपकी ज़िंदगी में आते हुए दिख रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आज मुझे सबसे ज़्यादा इसी में से मैसेज आ रहे थे और शायद इसीलिए आ रहे थे क्योंकि आपके पर्सन ना इस वक्त आपको बहुत तेज़ी से याद कर रहे हैं। और जब कोई किसी को बहुत तेज़ी से याद करता है ना तो उसके मैसेज अपने आप जो है ना वो फ्लो होने लगते हैं। तो इस वक्त यही हो रहा है, ठीक है। तो शादी भी हो सकता है कि आपकी हुई हो कहीं कहीं, या लाइक अ मैरिड कपल की तरह रिलेशनशिप आपका हो सकता है। वन साइड सिंगल मैरिड या एक्स्ट्रा मैरिड रिलेशनशिप तो पक्का यहाँ पर बहुत ज़्यादा दिखाई दे रहा है। और इसमें एनर्जी जो मुझे दिख रही है, इसमें मुझे यहाँ पर यही दिख रहा है कि अगर एक्स्ट्रा मैरिटल रिलेशनशिप आपका है या फिर वन साइड सिंगल मैरिड, तो मैं आपको ये बता दूं कि ये पर्सन आपको लेकर बहुत, आपके रिश्ते को लेकर सीरियस है और ये पर्सन किसी कीमत पर आपका साथ नहीं छोड़ेंगे, ये चीज़ आप समझ लो, ठीक है। इस वक्त इनको काफ़ी ज़्यादा बर्डन है इनके ऊपर, लेकिन ये आपकी लाइफ में आना चाहती हैं या चाहते हैं, ठीक है। हैंगमैन सिचुएशन क्यों दिख रही है मुझे? हैंगमैन सिचुएशन दिख रही है तो थर्ड पार्टी की वजह से होगी ये हैंगमैन सिचुएशन, क्योंकि वो बाहर निकलना चाहते हैं ना, फंसाव में फंस गए हैं। वो आपको आपके बारे में सोचते हैं, उधर थर्ड पार्टी का प्रॉब्लम भी फेस करते हैं, तो वो निकलना चाहते हैं, क्योंकि वो जब आपको देखते हैं, आपके बारे में सोचते हैं ना, तो उनको ऐसा फील होता है कि आप ही हो उनके ट्रू लव पार्टनर और वो आपकी ज़िंदगी में पूरी तरीके से आना चाहते हैं, है ना। मतलब ऐसे आना चाहते हैं जिसमें आपका और इनका परमानेंटली एक रिलेशनशिप हो जाए। तो बहुत ज़्यादा आपको पसंद भी करते हैं, लेकिन इन दोनों नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन भी दिख रहा है। दूसरा फाइनेंशियल कंडीशन वीक दिख रही है इस वक्त, तो हो सकता है काम में मन नहीं लग रहा हो। तीसरी चीज़ यहाँ पर आर्ग्यूमेंट्स अगर हुए हैं तो थोड़ा सा स्टक है आपके पर्सन। अगर आपके बीच में किसी बात को लेकर झगड़ा आर्ग्यूमेंट्स हुए हैं ना तो स्टक है, क्योंकि इसलिए स्टक है क्योंकि वो एक अच्छा रिलेशनशिप चाहते हैं, लेकिन और किसी भी मामले में जोर ज़बरदस्ती या झगड़ा आर्ग्यूमेंट्स नहीं चाहते हैं। तो अगर ये चीज़ें हुई हैं आपके बीच में तो इन चीज़ों से थोड़ा सा आपको भी अवेयर रहने की ज़रूरत है, क्योंकि वो एक अच्छा गुड रिलेशनशिप, हेल्दी रिलेशनशिप चाहते हैं आपके पर्सन आपके साथ, ठीक है। मूव ऑन नहीं कर पा रहे हैं, नो कॉन्टेक्ट में है, लेकिन मूव ऑन नहीं करेंगे, तो ये चीज़ यहाँ दिख रही है। अभी यहाँ पर मैं कुछ राशियाँ बोलूँगी आपको, आपके पर्सन की राशियाँ आप देख सकते हो। तो यहाँ पर मिथुन, कुंभ है, जैमिनी है, टॉरस है, स्कॉर्पियो है, कैंसर है, लिब्रा है, पाइसेस है, जेमिनी है। ये राशियां यहाँ पर मुझे दिखाई दे रही हैं आपके आपके पर्सन की। अब मैं कुछ राशियां वो बोलूंगी जो डियर गाइज आपकी होंगी, जो आपकी लाइफ में चेंजेस होने वाले हैं, उनको राशियों को मैं बोलूंगी। अगर आपकी राशि मैं बोलने जा रही हूँ आपकी है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। पहली चीज़ तो मैं यहाँ पर बोलूँगी कि आ, कुछ राशियाँ जिनका मैं बोल भी देती हूँ। एक तो मेरे को कन्या है, मेष है, सैजिटेरियस है, लिब्रा है, वर्गो है, है ना, पाइसेस है। इनके जो पार्टनर ने अगर ब्लॉक किया है, यहाँ पर दिख रहा है आपको ब्लैक एनर्जीज, तो ब्लैक एनर्जीज है या ब्लॉक किया है तो कहीं ना कहीं इनके साथ आपका रिलेशनशिप में चांसेस है कि ये लौट के आएंगे आपके साथ रिश्ता निभाने के लिए, निभाएंगे ये रिश्ता। दूसरा गिल्ट का कार्ड है, तो यहाँ पर ये भी चीज़ दिखाई दे रही है कि इस पर्सन को बहुत गिल्ट है आपके साथ ब्रेक करने का। इधर पाइसेस, लियो, कैंसर, ठीक है, और सैजिटेरियस है और जेमिनी के जो पर्सन है वो रियूनियन चाहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आपकी एनर्जीज है ये, तो आपके पर्सन रियूनियन चाहते हैं, ठीक है, और आपके पर्सन इस वक्त काफी स्ट्रेस में है, ठीक है, यहाँ पर ये चीज दिख रही है। जॉब को लेकर अगर आप परेशान हो तो यहाँ पर मैं करियर में सफलता का योग देख रही हूँ। आगे आने वाले टाइम में आपको सक्सेस मिल सकती है करियर में। कोई एग्जाम वगैरह अगर आपने दिया है तो उस एग्जाम को आप पास कर लोगे। हेल्थ इश्यूज थोड़े से आ रहे हैं इस वक्त, जैसे सर दर्द, स्ट्रेस होना, तो इन इश्यूज को जो है वो let go करेंगे और आप आगे बढ़ जाएंगे। आपकी लाइफ में एक बहुत पॉजिटिविटी आती हुई दिख रही, खासतौर पर कैंसर, मेष, जेमिनी, लिब्रा, मकर राशि, धनु राशि, वृश्चिक राशि और कैप्रिकॉन, ठीक है। तो यहाँ पर ये राशियां जो दिखाई दे रही हैं इनमें मुझे ऐसा लग रहा है कि आपका रिलेशनशिप बहुत अच्छा होने वाला है आपके पार्टनर के साथ, ठीक है। आपके पर्सन के साथ आप कहीं बाहर भी जा सकते हो, घूमने जा सकते हो। हो सकता है कि आप लोगों के बीच में जो है वो कहीं ना कहीं कुछ ऐसा हो कि हाँ भाई चलो हम बहुत टाइम से बाहर नहीं गए हैं, थोड़ा बाहर चलते हैं, अपनी चीज़ों को ठीक करते हैं। तो ट्रैवलिंग की एनर्जीज आ रही है, आप जा सकते हो कहीं डेट्स पर या घूमने जा सकते हो, एक दूसरे के साथ टाइम जो है स्पेंड कर सकते हो, ये चीज़ दिखाई दे रही है। मूव ऑन अगर आपके पर्सन ने कर लिया है तो वो नहीं करेंगे। अच्छा, मैं फैमिली की वजह से आपका रिश्ता टूटता हुआ देख रही हूँ। अगर फैमिली बीच में आ गई है और आपको लग रहा है कि रिश्ता टूट रहा है, तो कहीं ना कहीं अगर आप ये सोच रहे हो कि भाई ये रिश्ता अब जुड़ेगा कि नहीं जुड़ेगा, मैं आपको बोलूंगी द आउटसाइडर का कार्ड है। आप जितनी भी परेशानियों में इस वक्त हो, इन परेशानियों से बाहर निकल जाओगे। एकदम बड़ा चेंज आपकी लाइफ में आएगा, बहुत अच्छा चेंज। और यहाँ पर आप देखो, मैंने बोला पहले कार्ड बाद में आया, तो यहाँ पर चेंज का कार्ड यहाँ पर दिखाई दे रहा है, जो कि कहीं ना कहीं एक अच्छे गुड चेंज को, एक हेल्दी चेंज को आपके लिए लेकर आ रहा है। तो डेफिनेटली आपके पर्सन के साथ एक न्यू स्टार्ट करोगे आप, एक न्यू एनर्जीज में। फैमिली अगर तुड़वा रही है रिश्ता तो वो पॉसिबल नहीं हो पाएगा, क्योंकि फैमिली को भी समझना पड़ेगा, अंडरस्टैंड करना पड़ेगा कि आप दोनों के बीच में ना आए। So guys, I hope so connect की होगी मेरी ये Tarot card reading. आप मेरी Tarot card reading से कितना कनेक्ट कर पाते हो मुझे इस चीज़ को लेकर ज़रूर बताइएगा। अगर मुझसे बात करना चाहते हो तो मैसेज कीजिएगा, कॉल नहीं, मैसेज कीजिएगा। मैसेज आ, किस नंबर पर करना है, nine five four zero one one nine six five zero पर only. And take care, bye bye.